हेलो दोस्तों दोस्तों इस वीडियो में हम आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज लाए हैं जो करंट अफेयर से रिलेटेड हैं। 16 17 मार्च 2022। जी हाँ दोस्तों, याद रखें कि करंट अफेयर्स आपके आने वाले एग्जाम का बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन रहने वाला है, तो वीडियो को एंड तक देखते रहें। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस करें। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ शेयर भी ज़रूर करें चैनल को सपोर्ट करने के लिए। दोस्तों हमारी सारी वीडियोज़ यूट्यूब के अलावा फेसबुक पेज पर भी अवेलेबल है, लिंक आपको फेसबुक पेज की नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की ये वीडियो। आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन से रिलेटेड पिछली बार जेकेएसएसबी के एग्जाम में क्वेश्चन आया था, जब एफएए यानी फाइनेंस अकाउंट्स असिस्टेंट का एग्जाम हुआ था, तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था। तो पहला क्वेश्चन है, who has been appointed as the new chairman of the Air India. आपको बताना है कि एयर इंडिया का नया चेयरमैन इनमें से किसको अपॉइंट किया गया। ऑप्शन है आपके पास एस के शुक्ला, सुमंज खेरी, एन चंद्रशेखरन या फिर नीरज कुमार। इसका सही आंसर रहेगा पार्ट सी, एन चंद्रशेखरन को नया चेयरमैन एयर इंडिया का अपॉइंट किया गया है। दोस्तों आपको याद रखना होगा कि एयर इंडिया जो है इसको सरकार ने 18,000 करोड़ रुपीस में टाटा ग्रुप को बेचा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, which film has won the best film award at the 2022 BAFTA awards. आपको बताना है बाफ्टा अवार्ड्स 2022 में किस फिल्म ने बेस्ट फिल्म अवार्ड जीता। ऑप्शन है आपके पास the Kashmir Files, the Power of the Dog, Dune या फिर डर। इसका सही आंसर रहेगा part B, the Power of the Dog जो है इसने बाफ्टा में बेस्ट फिल्म का अवार्ड जीता। दोस्तों याद रखें कि बाफ्टा अवार्ड्स को हेल्ड किया गया था रॉयल एल्बर्ट हॉल लंदन में, और इसमें सबसे ज़्यादा नॉमिनेशंस जिस फिल्म ने हासिल किए वो थी ड्यून। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what was the rank of India in terms of largest importer of arms during 2027 to 21। आपको बताना है इंडिया की क्या रैंक रही लार्जेस्ट इंपोर्टर ऑफ आर्म्स में साल 2017 से लेकर दो साल 2021 तक। ऑप्शन है आपके पास फोर्थ, थर्ड, सेकंड या फिर फर्स्ट। इसका सही आंसर रहेगा पार्ट डी, फर्स्ट। दोस्तों याद रखें कि साल 2017 से लेकर साल 2021 तक इंडिया और सऊदी अरेबिया सबसे ज़्यादा बड़े इंपोर्टर रहे आर्म्स के लिए।
दोस्तों, रिपोर्ट के मुताबिक जो सबसे बड़ी पांच कंट्रीज़ रही आर्म्स को इंपोर्ट करने में साल 2017 से लेकर साल 2021 तक, उनमें नंबर एक पे इंडिया, उसके बाद सऊदी अरेबिया, इजिप्ट, ऑस्ट्रेलिया और चाइना है। और जो सबसे पांच बड़े एक्सपोर्टर रहे आर्म्स को एक्सपोर्ट करने में, उनमें सबसे पहले United States, Russia, France, China और जर्मनी रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who released a book titled role of labour in India's development. आपको बताना है role of labour in India's development किताब को हाल ही में किसने रिलीज किया। ऑप्शन है आपके पास निर्मला सीतारमन, नरेंद्र मोदी, भूपेंद्र यादव या फिर अमित शाह। इसका सही आंसर रहेगा पार्ट सी, भूपेंद्र यादव, जो कि इंडिया के union minister for labour and employment हैं, उन्होंने इस किताब को रिलीज किया। दोस्तों, यहाँ पर आप ये भी ज़रूर याद रखें कि इस किताब को कंपाइल किया है V V Giri National Labour Institute Noida ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, when is World Consumer Rights Day observed. आपको बताना है वर्ल्ड कंज्यूमर राइट्स डे कब मनाया जाता है। ऑप्शन है आपके पास March thirteen, March fourteen, March fifteenth या फिर मार्च सिक्सटीन। इसका सही आंसर रहेगा पार्ट सी, मार्च फिफ्टीन को मनाया जाता है वर्ल्ड कंज्यूमर राइट्स डे। और दोस्तों, यहाँ पर आप ये भी याद रखें कि इंडिया में नेशनल कंज्यूमर राइट्स डे मनाया जाता है ट्वेंटी फोर्थ दिसंबर को। और अगर हम साल 2022 की बात करें तो वर्ल्ड कंज्यूमर राइट्स डे का थीम है fair digital finance. Next question देखते हैं, India shuttler Lakshya Sen won which medal at German Open 2022। आपको बताना है जर्मन ओपन 2022 में इंडिया के लक्ष्य सेन ने कौन सा मेडल जीता। ऑप्शंस हैं गोल्ड, सिल्वर, ब्रॉन्ज या फिर नन ऑफ these. इसका सही आंसर रहेगा part B, silver. Next question देखते हैं, when is International Day of Action for River celebrated. आपको बताना है रिवर्स को साफ सक-, साफ सुथरा रखने के लिए, रिवर्स की प्रोटेक्शन के लिए International Day of Action for Rivers कब मनाया जाता है। ऑप्शन है आपके पास मार्च थर्टीन, मार्च फोर्टीन, मार्च फिफ्टीन या फिर मार्च सिक्सटीन।
इसका सही आंसर रहेगा पार्ट बी, मार्च 14 को मनाया जाता है international day of action for rivers. और दोस्तों साल 2022 के लिए इस दिन का थीम है the importance of rivers for biodiversity. Next question देखते हैं, who has been appointed as the chairman and managing director of Oil India Limited. आपको बताना है ऑयल इंडिया लिमिटेड का नया चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर किसको अपॉइंट किया गया। ऑप्शंस हैं सुरेश कुमार, रंजीत रथ, बंसाली लाल सिंह या फिर राहुल आहूजा। सही आंसर रहेगा इसका पार्ट बी, रंजीत रथ को चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर अपॉइंट किया गया इंडियन ऑयल लिमिटेड का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, when is the international day of mathematics observed. आपको बताना है मैथमेटिक्स के लिए इंटरनेशनल दिन यानी आलमी दिन कब मनाया जाता है। ऑप्शन है आपके पास मार्च थर्टींथ, मार्च फोर्टीन्थ, मार्च फिफ्टींथ या फिर मार्च सिक्सटींथ। इसका सही आंसर रहेगा पार्ट बी, मार्च फोर्टीन को मनाया जाता है इंटरनेशनल डे ऑफ मैथमेटिक्स। दोस्तों यहाँ पर आप ये भी याद रखें कि इंटरनेशनल डे ऑफ मैथमेटिक्स को पाई डे भी कहा जाता है, क्योंकि पाई की जो वैल्यू मैथमेटिक्स में है वो 3.14 के करीब है। और दोस्तों अगर हम साल 2022 की बात करें तो मैथमेटिक्स का इस दिन का थीम है मैथमेटिक्स यूनाइट्स। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the first ever consignment of GI tagged hand knotted carpets were exported to which country from Jammu and Kashmir. आपको बताना है जम्मू कश्मीर से पहला जीआई टैग्ड हाथ से बने हुए कश्मीरी कारपेट्स को किस मुल्क को एक्सपोर्ट किया गया। हालांकि ये जो क्वेश्चन है इसके बारे में मैंने कल डिटेल्ड बात की है, आप वो वीडियो ज़रूर देखें। ऑप्शन है आपके पास रशिया, जर्मनी, यूके या फिर इटली। इसका सही आंसर रहेगा पार्ट बी, जर्मनी। तो दोस्तों ये थे आज के कुछ इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर करें, और अगर आप डेली वीडियोस, अपडेट्स, नोटिफिकेशंस पाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन जरूर प्रेस करें। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।